मित्रों, मैं Dr Tanvi Singh अपने channel ETERNAL EDUSENSE classes for Sanskrit में एक बार फिर आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम लेकर आए हैं व्याकरणवीथिः, जो कक्षा 9 और 10 की एनसीईआरटी की पुस्तक है, उसका द्वितीय अध्याय लेकर। प्रथम अध्याय को हमने पढ़ लिया है, अब हम द्वितीय अध्याय को लेकर आए हैं। द्वितीय अध्याय का नाम है संज्ञा एवं परिभाषा प्रकरण। तो चलिए देखते हैं इस क्लास को। व्यवहारिक सुविधा के लिए प्रत्येक व्यक्ति या पदार्थ को किसी न किसी नाम से अभिहित किया जाता है, इसी नाम को संज्ञा भी कहते हैं। व्याकरण शास्त्र में संज्ञाओं एवं परिभाषाओं का बहुत महत्व होता है। इनका प्रयोग लाघव के लिए किया गया है। संज्ञाओं एवं परिभाषाओं को समझने से व्याकरण प्रक्रिया को समझने में सहायता मिलती है। कुछ संज्ञाएं एवं परिभाषाएं नीचे दी जा रही हैं। आगम। आगम क्या होता है? किसी वर्ण के साथ जब दूसरा वर्ण मित्रवत पास आकर बैठकर उससे संयुक्त हो जाता है, तब वह आगम कहलाता है। मित्रवदागमः, जैसे वृक्ष धन छाया, वृक्ष छाया, यहाँ वृक्ष के अ एवं छाया के छ के मध्य च का आगम हुआ है। अगला है आदेश। आदेश क्या होता है? किसी वर्ण को हटाकर जब कोई दूसरा वर्ण उसके स्थान पर शत्रु की भांति आ बैठता है तो वह आदेश कहलाता है। शत्रुवदादेशः, जैसे यदि धन अपि बराबर यद्यपि, यहाँ ई के स्थान पर यह आदेश हुआ है। यह आदेश पूर्व वर्ण के स्थान पर अथवा पर वर्ण के स्थान पर हो सकता है। पूर्व तथा पर दोनों वर्णों के स्थान पर दीर्घादि रूप में एकादेश भी होता है। अगला है उपधा। किसी शब्द के अंतिम वर्ण से पूर्ण, किसी शब्द के अंतिम वर्ण से पूर्व वर्ण को उपधा कहते हैं। तो जो कोई शब्द है, ठीक है, उसका जो अंतिम वर्ण है उससे पूर्व वर्ण को उपधा कहते हैं। उदाहरण देख लीजिए, जैसे चिंत में तो क्या है, अंतिम वर्ण है, और उससे पूर्व क्या है, न, तो न क्या है, उपधा है। तो यहाँ पे दिया भी हुआ है किसी शब्द के अंतिम वर्ण से पूर्व वर्ण को उपधा कहते हैं। तो चिंत में जो न है वो उपधा है। इसका सूत्र है अलो अंत्याद पूर्व उपधा। जैसे महत में अंतिम वर्ण त से।
महत में अंतिम वर्ण त से पूर्ववर्ती ह में विद्यमान अ उपधा संज्ञक है। तो त है, अंतिम वर्ण त, उसके पूर्ववर्ती जो ह है, उसमें जो विद्यमान अ है वो उपधा संज्ञक है। पद संज्ञा के साथ सु और जस आदि नाम पदों में आने वाले इक्कीस प्रत्यय एवं तिप तस झी आदि क्रिया पदों में आने वाले अठारह प्रत्यय विभक्ति संज्ञक हैं। सु औ जस अ आदि तथा धातुओं के साथ ति तह तह अंति आदि विभक्तियों के जुड़ने से सुबंत और तिगंत शब्दों की पद संज्ञा होती है। सुप्तिगंतम पदम यथा रामः रामौ रामा तथा भवति भवतः भवन्ति। केवल पठ नम वद तथा राम इत्यादि को पद नहीं कह सकते। संस्कृत भाषा में जिसकी पद संज्ञा नहीं होती उसका वाक्य में प्रयोग नहीं किया जा सकता। अपदम न प्रयुंजीत। अब हम देखेंगे निष्ठा। कत त और कतवतु तवत प्रत्ययों को निष्ठा कहते हैं। कतवतु क्वत कतवतु निष्ठा, इनके योग से भूतकालिक क्रियापदों का निर्माण किया जाता है, जैसे गतः गतवान आदि। अब है विकिरण। धातु और तिंग प्रत्ययों के बीच में आने वाले शप, इसमें अ रहता है, शयन, इसमें य शेष बचता है, श्नु, इसमें नु शेष बचता है आदि प्रत्यय विकिरण कहलाते हैं। यथा भवति में भूधनती के मध्य में शप हुआ है, तो क्या बन जाएगा? भवति। भूधन अधन ती। विकिरण भेद से ही धातुएं दस विभिन्न गणों में विभक्त होती हैं। अब हम देखेंगे संयोग। संस्कृत में संयोग एक महत्वपूर्ण संज्ञा के रूप में प्राप्त होता है। यह एक पारिभाषिक शब्द है। महर्षि पाणिनि ने अष्टाध्यायी में इसका अर्थ हलो अनंतराह संयोग किया है, अर्थात स्वर रहित व्यंजनों हल के व्यवधान रहित सामीप्य भाव को संयोग कहते हैं। यथा महत्व में त, त तथा व का संयोग है। इसी प्रकार रामः उद्यानम गच्छति, जो उद्यानम है, उद्यानम में द और य तथा गच्छति में च और छ का संयोग है। तो उद्यानम में द और य इसका संयोग है और गच्छति में यहाँ पे आप देख सकते हैं च और छ का संयोग है।
अयम रामस्य ग्रंथः अस्ति, रामस्य में स और य, ग्रंथ में ग धन र तथा न और थ तथा अस्ति में स और त का संयोग है। अब हम देखेंगे संहिता संज्ञा। वर्णों के अत्यंत सामीप्य अर्थात व्यवधान रहित सामीप्य को संहिता कहते हैं। इसका सूत्र है परः सन्निकर्षः संहिता। वर्णों की संहिता की स्थिति में ही संधि कार्य होते हैं, जैसे वाक धन ईसह में क धन ई में संहिता हुई। इसके अत्यंत समीपता के कारण संधि कार्य करने से वागीशः पद बना है। अब है संप्रसारण। यण, य व र ल के स्थान पर इक में क्या आएगा? ई उ री ली के प्रयोग को संप्रसारण कहते हैं। इग्यड़ः संप्रसारणम, जैसे यज इज, यहाँ देखिए यज था तो य को क्या हो गया? ई हो गया, तो यज को इज, इज्यते। वच उच, तो वच का क्या हो जाएगा? उच्यते इत्यादि। ठीक है, तो ये था पूरा आपका जो भी आपके नाइन्थ और टेंथ के कोर्स में संज्ञाएं हैं, इनको आप लोग देख लीजिएगा, इतने में से ही पूछेगा। तो अब इसको कैसे पूछेगा ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसको कितने अच्छे से तैयार कर लेते हैं। बाकी आगम हो गया, आदेश हो गया, उपधा, पद, निष्ठा, विकिरण, संयोग, संहिता, संप्रसारण, तो इसको बहुत ही अच्छे से आप लोग देख लीजिएगा, क्योंकि संज्ञाएं तो बहुत सारी होती हैं लेकिन आपके कोर्स में यही सारी चीजें हैं, तो इसको आपको देख लेना है। तो आप वीडियो को देख लीजिएगा, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अगली क्लास में अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमः संस्कृताय, धन्यवाद।